Rajasthan Congress में अंदरूनी कलह नित नई सुर्खियाँ बटोर रही है। अब कांग्रेस के राजस्थान मामलों के प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा का बयान इस पर आया है। रंधावा ने बुधवार को कहा कि पूर्व डिप्टी सीएम Sachin Pilot को पिछली भाजपा सरकार में हुए कथित भ्रष्टाचार के मामले में कार्रवाई की मांग को लेकर अनशन नहीं करना चाहिए था। पायलट को इस मुद्दे को विधानसभा में उठाना चाहिए था। पायलट इस मसले पर जो भी कहना चाहते थे, उन्हें विधानसभा में बोलना था, क्योंकि इस सदन से बड़ा कोई मंच नहीं होता। रंधावा ने यहाँ मीडिया से बातचीत में कहा कि यह बात विधानसभा में हो सकती थी, उससे बड़ा कोई मंच हो ही नहीं सकता, वहीं विपक्ष भी मौजूद रहता है, वहीं मुख्यमंत्री भी बैठे होते हैं। कांग्रेस के सभी विधायक थे, वहाँ पूरी भाजपा थी, वहाँ बोलना चाहिए था। हमारी सरकार ने भ्रष्टाचार के खिलाफ आज तक क्या किया? विधानसभा से बड़ा कोई मंच जब बना ही नहीं तो अपनी सारी बात वहाँ कहना चाहिए। रंधावा ने कहा कि पायलट राज्यपाल के अभिभाषण पर हुई बहस के दौरान यह मुद्दा उठा सकते थे और मुख्यमंत्री को बहस के जवाब के दौरान इसका उत्तर भी देना पड़ता। कांग्रेस की एक दिवसीय कार्यशाला से पहले सुखजिंदर सिंह रंधावा ने कहा कि अनशन करना व्यक्तिगत हो सकता है। मैं कह रहा हूँ कि विधानसभा में राज्यपाल के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव के दौरान हम अपनी बात रख सकते हैं, इस पर मुख्यमंत्री को जवाब देना पड़ता है। पार्टी के कुछ विधायकों की बयानबाजी पर रंधावा ने कहा कि ये बातें मेरे ध्यान में हैं। मैं करीबी निगाह बनाए रखा हूँ, जो कांग्रेस के लिए काम कर रहे हैं, जो कांग्रेस के लिए समस्याएँ खड़ी कर रहे हैं, दोनों तरह के नेताओं को मैं देख रहा हूँ। सुखजिंदर सिंह रंधावा ने कहा कि कांग्रेस के लिए मुश्किलें खड़ी करने वालों पर भी मेरी नज़र है। मैं उनको लगातार देख रहा हूँ जो कांग्रेस के लिए बिना किसी ओहदे के, बिना किसी लालच के भी काम कर रहे हैं। कांग्रेस के एक विधायक की ओर से कुछ मंत्रियों के भ्रष्टाचार में लिप्त होने के आरोप लगाए गए हैं। इस पर सवाल किए जाने पर रंधावा ने कहा कि हमारे पास इतने विधायक हैं, यदि दो चार आलोचना करेंगे तो हम अपने आप में सुधार लाएँगे। हमारा ध्यान इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव पर है। मेरा मुख्य फोकस यही है कि संगठन को कैसे आगे लेकर जाना है और कैसे काम करना है। मालूम हो कि पायलट ने पिछले हफ़्ते जयपुर में वसुंधरा राजे सरकार के कार्यकाल में हुए कथित भ्रष्टाचार के मामलों में मौजूदा अशोक गहलोत की सरकार की ओर से कार्रवाई नहीं किए जाने का मुद्दा उठाते हुए एक दिन का अनशन किया था। पायलट ने कहा था कि 2013 से 2018 तक कांग्रेस विपक्ष में थी। कांग्रेस ने वादा किया था कि यदि उनकी सरकार बनी तो उन मामलों में कार्रवाई होगी। मौजूदा सरकार के चार साल से ज़्यादा का कार्यकाल निकल चुका है, इन मामलों में अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। सनद रहे, राजस्थान में साल के आखिर में विधानसभा चुनाव भी होना है, लेकिन कांग्रेस की अंदरूनी कलह खत्म होने का नाम नहीं ले रही। वहीं रंधावा ने भी साफ़ संदेश दिया है कि Sachin Pilot हो या फिर राज्य का दूसरा नेता, उन सभी के ऊपर अब कार्रवाई करने का पूरा मन बना लिया गया है। कांग्रेस के वरिष्ठ सूत्रों का यह भी कहना है कि Sachin Pilot पर कार्रवाई करने से पहले उन सभी विधायकों पर कार्रवाई की जाएगी जो बीते साल 25 सितंबर को बुलाई गई बुलाई गई विधायक दल की बैठक का जिन्होंने बहिष्कार किया था। उनमें गहलोत के करीबी मंत्री शांति धारीवाल का भी नाम शामिल है। शांति धारीवाल के साथ महेश जोशी और राजेंद्र राठौड़ पर भी कार्रवाई की जा सकती है। जब इन तीनों नेताओं को पार्टी से निष्कासित या फिर नोटिस दिए जाने का जवाब मांगा जाएगा, उसके बाद Sachin Pilot के ऊपर भी कार्रवाई करने की बात सामने आ रही है।